YouTube channel PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए हम जो अपनी तैयारी कर रहे हैं पॉलिटिकल साइंस के ओल्ड पेपर हम देख रहे हैं, नेट के हम तैयारी कर रहे हैं। ओल्ड पेपर आपको पता ही है कितना बेनिफिट आपके लिए होता है ओल्ड पेपर का, कितने इंपॉर्टेंट आपके लिए ओल्ड पेपर आता है। तो अगर आपको टेन ईयर चाहिए, जिसमें आपको टेन ईयर में आपको इसे आपको दो हज़ार बारह से लेकर तेईस तक के सारे पेपर आपको मिलने वाले हैं। तेईस तक के सारे पेपर आपको मिलेंगे। बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। बुक का जो प्राइस है वो सौ रुपये में आपको सारे पेपर इसमें मिल जाएंगे। ऑफिशियल आपको पेपर मिलने वाले हैं। अगर आपको परचेज करने हैं, अपनी तैयारी आप करना चाहते हो तो आप परचेज करके तैयारी कर सकते हो। और क्लास तो आपको डेली मिल ही रही है, एक पेपर आपको डेली करवाया जाता है। चलिए आज जो हम पेपर करेंगे पॉलिटिकल साइंस यानी राजनीति विज्ञान का, यह हमारा पेपर थर्ड है जो जून में दो हज़ार पंद्रह में आपका हुआ था। टू थाउजेंड फिफ्टीन में जो पेपर हुआ था उसका पेपर हम करेंगे। चलिए क्वेश्चन है अब आपका क्वेश्चन फर्स्ट, निम्नलिखित में से किसका कथन है कि उत्तर व्यवहारवाद सही अर्थों में क्रांति है, ना कि प्रतिक्रिया, संभव ना है ना कि संरक्षण, सुधार है ना कि प्रति सुधार। Option A James Bryce, option B Charles American, option C David Easton right, option D G A Almond wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका क्वेश्चन का जो राइट आंसर ऑप्शन सी है डेविड ईस्टन। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड, निम्नलिखित में से किसने कहा कि हम अपने मूल्यों को उस प्रकार नहीं छोड़ सकते जैसे हम अपना कोट उतारते हैं? Option A Leo Strauss wrong, option B Alfred Gowan wrong, option C Jean Braudel wrong, option D David Easton right. Question second का ऑप्शन डी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित में से किसने आरंभिक उदारवाद को स्वतः बोध व्यक्तिवाद के रूप में निरूपित किया? Option A F A Hayek, F A Hayek wrong, option B Robert Nozick wrong, option C C B Macpherson right, option D Rawls wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन सी है C B Macpherson. Next question है फोर्थ, क्वेश्चन फोर्थ है अभिकथन है एफ ए हायक के अनुसार राज्य का हस्तक्षेप और समूहवाद अपने संयत स्वरूप में भी निसंदेह स्वतंत्रता का प्रदान करते हैं। कारण आर वे निर्बाध व्यापार के समर्थक है और कीन्स के अर्थशास्त्र तथा कल्याणकारी राज्य के विरोधी है। तो इसमें अभिकथन और कारण दोनों के दोनों सत्य है और आर एक कारण जो है वो अभिकथन की सही तरह व्याख्या भी कर रहा है। राइट आंसर इसका ऑप्शन ए है। ए और आर दोनों सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, फिफ्थ है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, जो ट्रू नहीं है?
ऑप्शन ए मार्क्स ने विचारधारा और ज्ञान विज्ञान में अंतर किया, राइट। ऑप्शन बी नेपोलियन ने विचारधारा को ऐसी तत्वमीमांसा मानकर समाप्त कर दिया जिसमें इतिहास और यथार्थ की अपेक्षा की जाती है, सही है। ऑप्शन सी टी रेजिशी ने ओडोलॉजी शब्द गढ़ा, ये भी सही है। तो गलत स्टेटमेंट बतानी है। ऑप्शन डी डैनियल बेल ने उद्देश्यहीन विचारधारा के बारे में चर्चा की, ये आपकी गलत स्टेटमेंट है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन डी है, गलत स्टेटमेंट इसमें आपको बतानी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स है, किसके लिए विचार ना कि उत्पादन की भौतिक स्थिति क्रांति प्रभावी कारण है? Option A Karl Marx wrong, option B Lenin right, option C Engels wrong, option D Stalin wrong. तो राइट आंसर है इसका option B Lenin. Question six का option B Lenin right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन है, प्लेटो की विचारधारा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो जो फॉल्स स्टेटमेंट है वो पूछी गई है। ऑप्शन ए कार्यों का विभाजन अभिवृत्ति के अंतर पर निर्भर नहीं होता, यह आपकी गलत है। ऑप्शन बी राज्य को व्यक्तित्व का वृद्ध रूप मात्र माना जाता है, राइट। ऑप्शन सी एथेंस की महिलाओं को राजनीति में भाग लेने की अनुमति नहीं थी, सही है। ऑप्शन डी राजनीतिज्ञों की अनिभिज्ञता और अक्षमता लोकतंत्र का कारण है, ये भी सही है। तो गलत स्टेटमेंट कौन सी है? ऑप्शन ए कार्यों का विभाजन अभिवृत्ति के अंतर पर निर्भर करता है, डिपेंड नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन एट है, निम्नलिखित में से कौन सी अरस्तु के संवैधानिक नियम की अभिव्यक्ति नहीं है? ऑप्शन ए सार्वजनिक हित में शासन, रॉन्ग। ऑप्शन बी विधि सम्मत शासन, रॉन्ग। ऑप्शन सी इच्छुक प्रजा की सरकार, रॉन्ग। ऑप्शन डी प्रजा की गरिमा में असंगत, राइट। तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन डी है प्रजा की गरिमा से असंगत। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से किसका कथन है कि समय समय पर व्यक्ति द्वारा इच्छा की जाने वाली वस्तुओं को प्राप्त करने में सतत सफलता आनंद है? Option A Bentham wrong, option B J S Mill wrong, option C Hobbes right, option D Rousseau wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन सी होब्स इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन, निम्नलिखित में से कौन राज्य की विधायी, कार्यकारी और संघीय शक्तियों के अस्तित्व की बात करता है? Option A Hobbes wrong, option B Locke right, option C Rousseau wrong, option D J Bentham wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन बी लॉक राइट होगा। नेक्स्ट इलेवन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रूसो का विचार नहीं है? तो जो रूसो का जो रूसो है उसका जो ओपिनियन नहीं है, विचार जो नहीं होगा। ऑप्शन ए कोई विचारशील व्यक्ति चरित्र भ्रष्ट प्राणी होता है।
राइट। ऑप्शन बी विज्ञान निष्क्रिय उत्सुकता का परिणाम है, राइट। ऑप्शन सी दर्शन शास्त्र केवल बौद्धिक आडंबर है, राइट। ऑप्शन डी सामान्य इच्छा इच्छाओं का योग है, रोग। तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन डी है, सामान्य इच्छा इच्छाओं का योग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपसे पूछा गया है, जेएस मिल के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? जो स्टेटमेंट सही नहीं दी गई है। ऑप्शन ए आनंद गुणवत्ता की दृष्टि से भिन्न होता है, सही है। ऑप्शन बी सुखद कैलकुलस व्यर्थ की बात है, सही है। ऑप्शन सी उपयोग का सिद्धांत जीवन का अंत है, करेक्ट है, यह आपका गलत है। ऑप्शन डी है स्वतंत्र में वे कार्य शामिल होते हैं जिनकी इच्छा की जाती है, करेक्ट। तो राइट आंसर क्या है? जो गलत है वो आपका ऑप्शन सी है, उपयोग का सिद्धांत जीवन का अंत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टीन, कार्ल मार्क्स के लिए निम्नलिखित में से कौन आदर्शवादी समाजवादी नहीं है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option A Saint Simon wrong, option B Proudhon wrong, option C Fourier wrong, option D Engels right. तो राइट आंसर क्या है इसमें? एंजल्स आपका है। नेक्स्ट फोर्टीन क्वेश्चन है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, पहले को अभिकथन है और दूसरे को कारण आर का नाम दिया गया है। अभिकथन है गांधी जी के लिए सत्याग्रह निष्क्रिय विरोध के समान नहीं है। तर्क आर सत्याग्रह से तात्पर्य क्रूर राज्य सत्ता के विरुद्ध लोगों द्वारा विधिसम्मत नैतिक और सच्चाई युक्त राजनीतिक कार्यवाही है। तो इसमें अभिकथन और कारण दोनों क्या है? सत्य आपके हैं, लेकिन जो तर्क है वो अभिकथन की सही तरह व्याख्या दे रहा है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन ए होगा। ए और आर दोनों सत्य है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन, किसने नारा दिया नियंत्रण नहीं तो सहयोग नहीं? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option A Mahatma Gandhi wrong, option B J Nehru wrong, option C Arvind right, option D Subhash Bose wrong. तो राइट आंसर क्या है? किसने दिया था? अरविंद ने दिया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन, क्वेश्चन सिक्सटीन है, राजनीतिक विकास की निम्नलिखित विशेषताओं का कैरेक्टरिस्टिक का सही जो क्रम होगा वो क्या होगा? पहला क्षमता, दूसरा समानता, तीसरा विभेदीकरण। तो सही क्रम इसमें पूछा गया है, तो इसमें समानता होगी, समानता यानी क्षमता, और फिर आएगा विभेदीकरण। तो इसका जो सीक्वेंस है ये आपका second first third, option B correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवनटीन, डेविड ईस्टन के अनुसार निम्नलिखित विनियामक तंत्रों का सही क्रम क्या होगा? सही क्रम इसमें पूछा गया है, जो सही सीक्वेंस होता है वो क्या होगा? चलिए अब इसके ऑप्शन चेक करते हैं। पहला सामाजिक सांस्कृतिक नियम, दूसरा संचार चैनल, तीसरा gate keeping and at the boundary, चौथा घटाव प्रक्रिया। तो इसका जो सीक्वेंस होगा वो क्या होगा? सीक्वेंस की बात की गई है, सबसे पहले होगा gate keeping at the boundary, इसके बाद होगा सामाजिक सांस्कृतिक नियम, और इसके बाद आएगा आपका संचार चैनल, संचार चैनल के बाद आएगा घटाव प्रक्रिया। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है ये आपका बना थर्ड, फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ, ऑप्शन बी करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन, क्वेश्चन नंबर एटीन है, निम्नलिखित का मिलान करें और सही जोड़ों का आपको चयन करना है। तो इसमें सही तरह आपको मिलान करना है, उसके बाद जो जोड़े हैं उनको सही तरह आपको चयन भी करना है। तो सूची फर्स्ट है लेखक और सूची सेकंड जो है वो पुस्तकें हैं, बुक्स है। तो इसमें आपको मिलान करना होगा। चलिए सबसे पहले अरेंड लिजफार्ट, तो अरेंड लिजफार्ट जो हो जाएगा ये आपका है पैटर्न्स, इसमें एक ये आपका patterns of democracy government forms and performance in thirty six countries आपका हो जाएगा। इसके बाद है थॉमस ह्यूगलिन, तो थॉमस जो ह्यूगलिन है ये होगा कंपैरेटिव फेडरलिज्म। इसके बाद है जियोवानी सरतोरी, ये आपका होगा comparative constitutional engineering in inquiry into extracts instincts and outcomes. इसके बाद है रोनाल्ड एडवर्ड्स, रोनाल्ड एडवर्ड्स आपका हो जाएगा कंपेयरिंग फेडरल सिस्टम। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है ये आपका बना third first fourth second, option C correct है, ऑप्शन जो सी है ये आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइनटीन, निम्नलिखित कथनों में को से कौन सा सही नहीं है? तो जो सही नहीं है वो पूछा गया है। ऑप्शन ए राजनीतिक संस्कृति मूल राजनीतिक प्रवृत्तियों का एक समूह है, रॉन्ग। ऑप्शन बी जो सही नहीं है ये सही है। ऑप्शन बी राजनीतिक संस्कृति आनुभविक रूप से अध्ययन नहीं किया जा सकता, रॉन्ग। ऑप्शन सी राजनीतिक संस्कृति का अध्ययन लोगों की प्रवृत्ति और राजनीति पर उनके संभावित प्रभावों पर ध्यान केंद्रित करता है, राइट। ऑप्शन डी राजनीतिक संस्कृति में एक सहभागी दृष्टिकोण है, जैसे राजनीतिक सामाजिकरण, रॉन्ग। तो राइट आंसर इसमें यह भी आपकी स्टेटमेंट सही है। तो गलत स्टेटमेंट ऑप्शन बी में दी गई है, राजनीतिक संस्कृति आनुभविक रूप से अध्ययन नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, निम्नलिखित में से किन देशों में अविशिष्ट राज्य अविशिष्ट शक्तियां राज्यों इकाइयों पर निर्भर करती है, डिपेंड करती है? पहला संयुक्त राज्य अमेरिका सही, दूसरा भारत गलत, तीसरा स्विट्जरलैंड सही है, चौथा है ऑस्ट्रेलिया, तो ये भी सही है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन डी है, पहला तीसरा चौथा सही होगा। नेक्स्ट ट्वेंटी वन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? तो सही कथन इसमें आपको बताना है। पहला, संयुक्त राज्य अमेरिका में कैबिनेट संवैधानिक संस्था है, सही है। दूसरा, यह साधारणतः एक सलाहकारी निकाय है, यह भी सही है। तीसरी है, यह कांग्रेस के प्रति सामूहिक रूप से जिम्मेदार है, गलत। चौथा, कैबिनेट के सदस्य सरकार की नीति का बचाव करने के लिए कांग्रेस के बहसों में प्राय भाग लेते हैं, गलत। तो इसमें पहली और दूसरी कथन सही है। राइट आंसर इसका ऑप्शन बी होगा क्वेश्चन ट्वेंटी वन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी टू, आधुनिक काल में प्रत्यक्ष लोकतंत्र संभव नहीं है क्योंकि ऑप्शन ए लोग राज्य के कार्यों के प्रति उदासीन है, रॉन्ग। ऑप्शन बी राजनीतिक दल इसका विरोध करते हैं, रॉन्ग। ऑप्शन सी संपत्तिशील वर्ग इसका विरोध करते हैं, रॉन्ग। ऑप्शन डी आधुनिक राज्य के आकार और जनसंख्या द्वारा व्यवहारिक कठिनाइयों के कारण, करेक्ट। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन डी क्वेश्चन ट्वेंटी टू का। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से किसने लोकतांत्रिक संस्कृति का स्लीपिंग डॉग्स सिद्धांत क्या, यानी जो स्लीपिंग डॉग सिद्धांत क्या है, तो स्लीपिंग डॉग्स डॉग्स जो सिद्धांत है, प्रिंसिपल है, वो पूछा गया। ऑप्शन ए लुशियन पाई और Robert E Ward, wrong. Option B James S Coleman और Myron Weiner, wrong. Option C James C Charlesworth और F W Riggs, wrong. Option D Almond और वेरेबा, राइट। तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन डी है आलमंड और वेरेबा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर, निम्नलिखित में से किसने विचार विमर्श को प्रभावित करने के लिए the stick the deal the kiss शब्दावली गढ़ी है? Option A E Seth Snyder, wrong. Option B Keith Balding, right. Option C Robert Dahl, wrong. Option D Kate Millett, wrong. Right answer है option B Keith Balding. Next twenty five question है, निम्नलिखित में कौन सा सहकारी संघवाद का लक्षण है, सिम्टम है? ऑप्शन ए इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन भी आपका। ऑप्शन ए केंद्र और राज्य के बीच प्रतिस्पर्धा और प्रतिद्वंद्विता की भावना, रॉन्ग। ऑप्शन बी मजबूत केंद्र के आधार पर सहयोग प्राप्त किया जाता है, रॉन्ग। ऑप्शन सी विकेंद्रीकरण और राज्य की अधिक जिम्मेदारी, राइट। ऑप्शन डी राज्यों के बीच सहयोग की भावना, रॉन्ग। राइट आंसर है इसका ऑप्शन सी विकेंद्रीकरण और राज्य की अधिक जिम्मेदारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स, किसी विधायन विशेष में विलंब करने के लिए अमेरिकी विधायी प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? तो कौन सी पद्धति अपनाई जाएगी? Option A gerrymandering, wrong. Option B filibustering, right. तो कौन सी, यानी फिलिबस्टरिंग जो पद्धति है, सिस्टम है, वो अपनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन, अमेरिका के उच्चतम न्यायालय को विधायिका का तीसरा चैम्बर बनाने वाली शक्ति है। इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए मूल, रॉन्ग। ऑप्शन बी अपीलीय, रॉन्ग। ऑप्शन सी परामर्शदात्री, रॉन्ग। ऑप्शन डी न्यायिक पुनरावलोकन, राइट। तो कौन सा, यानी न्यायिक पुनरावलोकन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट ट्वेंटी एट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने राजनीतिक शक्ति को ऐसे संबंध के रूप में परिभाषित किया है जिनमें एक व्यक्ति या समूह पूर्ववर्ती के निर्देशों के अनुसार दूसरे की कार्यवाही का निर्धारण करने में समर्थ होता है? Option A Bertrand Russell, wrong. Option B Habermas, wrong. Option C Morgenthau, wrong. Option D David Easton, right. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन डी है डेविड ईस्टन। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन, नीचे दो कथन दिए गए, पहले को अभिकथन ए और दूसरे को कारण आर का नाम दिया गया है। तो अभिकथन ए है वैध होना तथा लोक प्रशासन विज्ञान का भाग होना अमेरिकी सांस्कृतिक संदर्भ में विकसित परिकल्पना को अंतः सांस्कृतिक संरचना में परखा जाना चाहिए। तर्क है आर तुलनात्मक अध्ययन ने राजनीति और लोक प्रशासन को निकट ला दिया है। तो इसमें अभिकथन और तर्क दोनों के दोनों सत्य हो गए और जो तर्क है वो अभिकथन की सही तरह व्याख्या नहीं कर रहा है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है, ए और आर दोनों सत्य है परंतु आर ए का सही व्याख्या नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी, नीचे दो कथन दिए गए हैं, पहले को अभिकथन है और दूसरे को कारण आर का नाम दिया गया है। अभिकथन ए है तुलनात्मक राजनीति राजनीति का विज्ञान है। तर्क आर तुलनात्मक राजनीति अध्ययन के आनुभविक पद्धति पर निर्भर करती है। तो इसमें अभिकथन और तर्क दोनों के दोनों सत्य हो गए और अभिकथन जो रीजन है यानी कारण है वो अभिकथन की सही तरह व्याख्या भी कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी वन, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए और नीचे दिए कूटों की सहायता से सही उत्तर की आपको पहचान करनी होगी। तो सूची फर्स्ट है भारतीय राजनीति का अध्ययन, जो सूची सेकंड पुस्तक और लेखक का नाम आपको दिया गया है। तो इसमें आपको अरेंज करना है। चलिए सबसे पहले आएगा ऐतिहासिक उपागम। पहला क्या है? ऐतिहासिक उपागम आएगा। तो ऐतिहासिक उपागम में होगा आपका the integration of Indian states VP Menon, VP Menon हो जाएगा। और संस्थागत उपागम में है आपका parliament of India Morris Jones, Morris Jones. फिर आपका आएगा तीसरा विधिक उपागम। थर्ड क्या है आपका? विधिक उपागम। तो सी जो विधिक उपागम है ये आपका हो जाएगा the Republic of India Alan Gledhill. चौथा है राजनीतिक सामाजिक उपागम the modernity of traditional Rudolph and ये आपका जो डी है ये चौथी, और ये आपका जो सीक्वेंस बनता है ये बना second first fourth third, option भी राइट है। नेक्स्ट थर्टी टू क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा निम्नलिखित को शामिल कर बनी। ऑप्शन ए ब्रिटिश प्रांतों से दो सौ बानवे चीफ कमिश्नर के क्षेत्रों से चार और देसी रियासतों से तिरपन तिरानवे सदस्य राइट। ऑप्शन बी ब्रिटिश प्रांतों से दो सौ चौरानवे चीफ कमिश्नर की क्षेत्रों से चार और देसी रियासतों से इक्यानवे सदस्य रॉन्ग। ऑप्शन सी ब्रिटिश प्रांतों से दो सौ इक्यानवे चीफ कमिश्नर के क्षेत्रों से तीन और देसी रियासतों से पिचानवे सदस्य रॉन्ग। ऑप्शन डी ब्रिटिश प्रांतों से दो सौ बानवे चीफ कमिश्नर के क्षेत्रों से पाँच और देसी रियासतों से बयानवे सदस्य रॉन्ग। तो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए और नीचे दिए कूटों की सहायता से सही उत्तर की पहचान कीजिए। सूची फर्स्ट है दर्शन का नाम, किसका नाम? दर्शन का नाम। और जो सूची सेकंड है आपका, सूची सेकंड है निर्देशक, निर्देशक सिद्धांत। तो निर्देशक सिद्धांत, तो इसमें सबसे पहले कल्याणवाद पहले नंबर पर आता है, कल्याणवादी होगा बेहतर स्वास्थ्य और जीवन स्तर। इसके बाद है समाजवाद, गांधी समाजवाद, तो जो समाजवाद होगा ये होगा सम्मान कार्य हेतु समान वेतन। गांधीवादी दर्शन, गांधीवादी दर्शन हो गया कुटीर उद्योग का संवर्धन। अंतर्राष्ट्रीयवादिता ये आपका होगा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा। तो राइट आंसर जो है इसका ऑप्शन डी है, सेकंड फोर्थ फर्स्ट थर्ड इसका सीक्वेंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर, भारत के संविधान के किस भाग और अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्य का उल्लेख किया गया है? इंपॉर्टेंट है ऑप्शन, इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन सी है, भाग फोर्थ क्या है अनुच्छेद इक्यावन क्या है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव, नीचे दो कथन दिए गए हैं, पहले को अभिकथन है और दूसरे को कारण आर का नाम दिया गया है। अभिकथन ये है, अध्यादेश अल्पमत की सरकारों को उपयोगी साधन प्रदान करता है, परंतु संसद सत्र के शुरू होने पर इसे विधान के रूप में परिवर्तित करना उत्तरोत्तर रूप से मुश्किल है। तर्क आर, हाल की गठबंधन सरकारों ने अपने सहयोगियों के साथ ही विपक्ष के साथ भी विधान पर वाद विवाद से बचने के लिए अध्यादेशों का उपयोग किया। तो इसमें अभिकथन और तर्क दोनों के दोनों सही है, सत्य है, और जो कारण है वो अभिकथन की सही तरह व्याख्या नहीं कर रहा है। राइट आंसर इसका ऑप्शन बी है। ए और आर दोनों सत्य है, परंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स, निम्नलिखित कौन से अनुच्छेद अनुच्छेदों के अंतर्गत उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय याचिका जारी कर सकते हैं? तो अनुच्छेद बत्तीस और दो सौ छब्बीस, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, गलत युग्म की आपको पहचान करनी है, राज्य का नाम और नए राज्य की मांग का इसमें आपको दिया गया है। चलिए सबसे पहले गुजरात, गुजरात सौराष्ट्र सही है, उत्तर प्रदेश गोरखालैंड गलत है, राजस्थान मरु प्रदेश सही है, ये आपका थर्ड जो है सही है। चौथा है महाराष्ट्र विदर्भ, ये भी सही है। तो गलत इसमें क्या है? ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश और गोरखालैंड, राइट आंसर इसका ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट, निम्नलिखित में से किस समिति ने राजनीति के अपराधीकरण और अपराधियों के राजनीतिकरण के बारे में चिंता व्यक्त की? तो किसने की थी? वोहरा समिति ने। कौन सी समिति थी? वोहरा समिति थी, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन, स्वायत्त शाखा के रूप में राजा की राज्य की राजनीति का अध्ययन प्रमुख रूप से निम्नलिखित का परिणाम रहा है। तो किसका परिणाम, किसका रिजल्ट रहा है? ऑप्शन ए क्षेत्रीय दलों का उदय, राइट। ऑप्शन बी मतदान में वृद्धि, रॉन्ग। ऑप्शन सी नई स्थानीय शासन व्यवस्था, रॉन्ग। ऑप्शन डी गैर दलीय राजनीतिक आंदोलन, रॉन्ग। तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन ए है क्षेत्रीय दलों का उदय। तो क्षेत्रीय जो दल है उनका उदय। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूटों की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। इसमें आपको सूची फर्स्ट दी गई है संकल्पना, सूची फर्स्ट क्या है? संकल्पना। सूची सेकंड है इसमें चिंतक, सूची सेकंड क्या होगी इसमें? चिंतक है। सूची सेकंड जो है इसमें चिंतक आपको दिया गया है। तो इसमें सबसे पहले आएगी बहु संस्कृतिवाद, तो बहु संस्कृतिवाद हो जाएगा भीखू पारेख। उत्तर आधुनिकतावाद हो जाएगा इसमें माइकल फुकाट। स्वेच्छातंत्रवाद इसमें हो जाएगा आपका फ्रेडरिक ए हायक। और समुदायवाद हो जाएगा इसमें, समुदायवाद जो है इसमें देखिए इसका, देखिए सबसे पहले आपका बहु संस्कृतिवाद, तो बहु संस्कृतिवाद हो गया भीखू पारेख। फिर उत्तर आधुनिकतावाद हो गया माइकल फुकाट। स्वेच्छातंत्रवाद हो जाएगा इसमें आपका जो स्वेच्छातंत्रवाद है इसमें क्या हुआ, फ्रेडरिक हायक, और समुदायवाद जो होगा ये आपका है एम ई टी I. तो इसमें जो सीक्वेंस आपका बनता है ये बना सेकंड फोर्थ फर्स्ट थर्ड, ये आपका थर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 41, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म असत्य है? तो असत्य युग्म को आपको चुनना है। इसमें लेखक आपको दिया गया, ऑथर और पुस्तक का आपको मैच करना है। चलिए इसमें सबसे पहले है एस एम लिपसेट, तो एस एम जो लिपसेट होगी ये आपका political man the social basis of politics है, बिल्कुल सही है। फिर है लेनिन, तो लेनिन, लेनिन की जो बुक है ये आपकी है, लेनिन की book neo colonial the hyper stage of imperialism, यही आपकी गलत है। तो राइट आंसर क्या है इसका, ऑप्शन बी, ऑप्शन जो बी था ये करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 42, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा के उद्घाटन सत्र के अध्यक्ष थे? Option A doctor B R Ambedkar wrong, option B doctor Rajendra Prasad wrong, option C doctor Sachchidanand right, option D Sardar Patel wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका, ऑप्शन सी है डॉक्टर सच्चिदानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है 43, निम्नलिखित में से कौन से संविधानिक सांविधिक निकाय है? तो सांविधिक जो निकाय होगा वो इसमें पूछा गया है। पहला है इसमें विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, सही है। दूसरा संघ लोक सेवा आयोग, गलत है। तीसरा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, ये भी गलत है। चौथा है आपका इसमें आपका ये आपका सही है। चौथा राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, ये सही है। तो पहला, तीसरा और चौथा जो होगा इसमें सही है। क्वेश्चन 43 में पहला, तीसरा, चौथा क्या इसमें सही है। राइट आंसर इसका ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 44, communist party of India Bharat में पहली बार किस राज्य में सत्ता में आई थी? तो कौन से राज्य में ये सत्ता में आई? Option A Paschim Bengal wrong, option B Tripura wrong, option C Kerala right, option D Goa wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन सी है केरल है, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 45, उच्चतम न्यायालय द्वारा सैलवी मामले में दिए गए निर्णय 2010 में निम्नलिखित में से किस अधिकार को मान्यता प्रदान की गई? ऑप्शन ए मानसिक निजता का अधिकार रॉन्ग, ऑप्शन बी जम्मू और कश्मीर में संपत्ति खरीदने का अधिकार राइट, ऑप्शन सी दबाव समूह बनाने का अधिकार रॉन्ग, ऑप्शन डी नोटा उपयुक्त में से कोई नहीं रॉन्ग। तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन बी जम्मू और कश्मीर में संपत्ति खरीदने का जो अधिकार था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 46, नीचे दिए गए कोड का उपयोग करते हुए शाखा के रूप में लोक प्रशासन के विकास में निम्नलिखित चरणों को सही कालक्रम में आपको सजाना है। तो इन्हें आपको अरेंज करना है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। कैसा ऑर्डर में? क्रोनोलॉजिकल जो ऑर्डर होता है उसमें लगाना होगा, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है।
चलिए सबसे पहले इसमें आता है, पहले नंबर पर है पारिस्थितिकीय उपागम, दूसरा सिद्धांत उपागम, तीसरा राजनीतिक प्रशासन द्विभाजन, चौथा लोकनीति उपागम। ये चार है। तो सबसे पहले आएगा राजनीतिक प्रशासन द्विभाजन, इसके बाद सिद्धांत उपागम, इसके बाद पारिस्थितिकीय उपागम और लास्ट में आएगा लोकनीति उपागम। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है ये बना third second first fourth, option D correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सेवन, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए और नीचे दिए कूटों में से सही उत्तर का आपको चयन करना है। सूची फर्स्ट पुस्तक है और सूची सेकंड क्या है, लेखक। तो पुस्तक और लेखक को इसमें मैच करना होगा। पुस्तक यानी बुक और जो लेखक है यानी जो ऑथर है उसका इसमें मिलान आपको करना होगा। तो सबसे पहले फ्रंटियर्स ऑफ डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन, ये आपका हो जाएगा फ्रेड डब्ल्यू रिक्स। फिर है पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव डेवलपमेंट, ये आपका हो जाएगा बेम्बंटी। फिर है ब्यूरोक्रेसी एंड पॉलिटिकल डेवलपमेंट, ये आपका हो जाएगा जेला पालोम्ब्रा। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ए कंपैरेटिव हो जाएगा आपका फेरेल हेडी। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है, इसका सीक्वेंस आपका बना third first fourth second, option B correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी एट, संगठन के लिए व्यवस्था उपागम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो कौन सी स्टेटमेंट है जो ट्रू नहीं है? ऑप्शन ए, कोई सामान्य व्यवस्था सिद्धांत से लिया जाता है, राइट। ऑप्शन बी, यह संगठन के कतिपय मौलिक सिद्धांतों की ओर ले जाता है, रॉन्ग। ऑप्शन सी, यह समग्र रूप से संगठन का इसके परिवेश के संबंध में अध्ययन करता है, करेक्ट। ऑप्शन डी, यह संगठन और उसके माहौल को सूचना और संसाधनों के लिए परस्पर आश्रित के रूप में देखाता है, यह भी आपका सही। तो गलत स्टेटमेंट इसमें ऑप्शन बी है, यह संगठन के कतिपय मौलिक सिद्धांतों की ओर ले जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी नाइन, पी फनर ने अपने प्रिंसिपल एंड एडमिनिस्ट्रेशन में निम्नलिखित में से किसको शामिल नहीं किया? तो शामिल किसको नहीं किया था? ऑप्शन ए सामग्री और आपूर्ति, रॉन्ग। ऑप्शन बी स्थानीय प्राधिकरणों के कार्य और शक्तियां, तो जिसे शामिल नहीं किया था तो वो था स्थानीय प्राधिकरणों के कार्य और शक्तियों को, ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टी, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, लोक प्रशासन के पब्लिक चॉइस अप्रोच किस दशक में अस्तित्व में आया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन फिफ्टी। ऑप्शन ए अठारह सौ नब्बे का दशक, रॉन्ग। ऑप्शन बी उन्नीस सौ बीस का दशक, रॉन्ग। ऑप्शन सी उन्नीस सौ चालीस का दशक, रॉन्ग। ऑप्शन डी उन्नीस सौ साठ का दशक, राइट। तो कौन सा दशक? उन्नीस सौ साठ का दशक, ऑप्शन डी करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 51, किसने नेतृत्व का विश्लेषण सर्कुलर रेस्पॉन्स के रूप में किया है? Option A L Urwick wrong, option B H Simon wrong, option C C I Bernarde wrong, option D M P Follett right. तो राइट आंसर क्या है इसका? Option D M P Follett right होगा। नेक्स्ट 52 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी औपचारिक संगठन के बारे में बर्नार्डे के सिद्धांत की विशेषता नहीं है? ऑप्शन ए सामान्य उत्प्रेरक राइट, ऑप्शन बी सामान्य प्रयोजन रॉन्ग, ऑप्शन सी संचार रॉन्ग, ऑप्शन डी सहयोग करने की इच्छा राइट रॉन्ग। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए सामान्य उत्प्रेरक, सामान्य उत्प्रेरक राइट होगा। नेक्स्ट 53 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी समिति ब्रिटेन के नौकरशाहों की राजनीतिक गतिविधियों से संबंधित थी? तो संबंधित इसमें कौन सी थी? ऑप्शन ए मास्टरमैन समिति राइट, ऑप्शन बी फ्लाउडेन समिति रॉन्ग, ऑप्शन सी एसिटिन समिति wrong, option D Northcote Trevelyan समिति रॉन्ग। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए कौन सी कमेटी थी? मास्टरमैन कमेटी या समिति बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 54, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूटों का प्रयोग कर सही उत्तर का आपको चयन करना होगा। पहला है इसमें ऑप्शन, पहला निष्पादन बजट प्रणाली गलत है, ऑप्शन बी सेकंड है मध्यम प्रबंध के कार्मिकों के लिए योग्यता वेतन का प्रावधान सही है, तीसरी निष्पादन मूल्यांकन प्रणाली गलत, चौथा है कार्मिक प्रबंधन का कार्यालय ये भी सही है। तो इसमें दूसरी और चौथी सही होगा। राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन बी दूसरा और चौथा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55, नीचे दो कथन दिए गए, एक को अभिकथन है और दूसरे को तर्क कहा गया है। नीचे दिए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का आपको चयन करना है। अभिकथन ये है, हेनरी फेयोल ने प्रबंधन गतिविधि के प्रमुख कार्य के रूप में पांच तत्वों की पहचान की। तर्क है और हेनरी फेयोल के अनुसार किसी संगठन के उच्च स्तर पर तकनीकी ज्ञान की अपेक्षा प्रशासनिक ज्ञान की आवश्यकता होती है। तो इसमें अभिकथन और तर्क दोनों के दोनों सत्य है और तर्क जो है वो अभिकथन की सही तरह व्याख्या नहीं कर पा रहा है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, ए और आर दोनों सत्य है परंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 56, भारतीय प्रशासनिक सेवा में कार्यात्मक विशेषज्ञता की सिफारिश निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? तो किसके द्वारा की गई है? ऑप्शन ए प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग राइट, ऑप्शन बी सतीश चंद्र समिति wrong, option C Appleby report wrong, option D Sarkaria Aayog wrong. तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन ए प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 57, प्रदत्त विधायन नहीं है। तो प्रदत्त जो विधायन है वो नहीं है इसमें पूछा गया है। ऑप्शन ए अधीनस्थ विधायन राइट, ऑप्शन बी कार्यधारी विधायन, ऑप्शन सी अध्यादेश बनाने की शक्ति रॉन्ग, ऑप्शन डी नियम बनाने की शक्ति राइट। तो कौन सी नहीं है इसमें पूछा गया है? तो जो है वो अध्यादेश बनाने की शक्ति।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 58, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट का उपयोग करते हुए आपको सही उत्तर चुनना है। सूची फर्स्ट है नागरिक शिकायत निवारण निर्देश। चलिए इसमें आगे है आपका ए प्रोक्यूरेटर और सूची सेकंड आपको दिया गया है ए जो है इसमें प्रोक्यूरेटर जो प्रणाली है ये आपकी रूस की है। प्रशासनिक न्यायालय, प्रशासनिक जो न्यायालय है फ्रांस का है। ओबुड्समैन, तो ओबुड्समैन किसका होगा? स्वीडन का। संसदीय आयुक्त, संसदीय जो आयुक्त है ये हो जाएगा ब्रिटेन का। तो इसका जो सीक्वेंस बनेगा ये आपका बनता है second first fourth third, option B right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 59, पदोन्नति के लोक अधिकारों के कार्य निष्पादन का वैज्ञानिक रूप से मूल्यांकन करने के लिए दक्षता स्तर निर्धारण की प्रणाली का उद्भव हुआ। किसका उद्भव हुआ? ऑप्शन ए चीन में रॉन्ग, ऑप्शन बी जापान में रॉन्ग, ऑप्शन सी यूएसए में राइट, ऑप्शन डी यूके में रॉन्ग। तो कहाँ पर हुआ था? यूएसए में, यूनाइटेड साउथर्न जो आपका अमेरिका है इसमें हुआ था, यूनाइटेड यूएसए। तो इसका राइट आंसर आपको, ये आपका क्वेश्चन जो था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 60, सन 1977 में अशोक मेहता समिति ने निम्नलिखित में से किसकी स्थापना की सिफारिश की है? तो किसकी स्थापना की सिफारिश की थी? ऑप्शन ए नगर panchayat wrong, option B panchayat समिति wrong, option C mahapanchayat wrong, option D मंडल पंचायत। तो कौन सी पंचायत की? मंडल पंचायत की। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 61, निम्नलिखित में से कौन यथार्थवादी उदारतावाद की संकल्पना से संबंध है? Option A E H Carr wrong, option B Robert Byrd wrong, option C George Kennan wrong, option D Joel Hertz right. तो राइट आंसर क्या है इसका? Option D Joel Hertz right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 62, बैकरेट और बैकरेट और बैरेट्स ने राज्यों के आचरण पर नियंत्रण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के तीन वर्गों का उल्लेख किया है। निम्नलिखित में से कौन से वो तीन वर्ग है, कौन से तीन सेक्शन हो गए, यह आपसे पूछा गया तो कौन से हो गए? पहला प्रभाव संबंध सही है, दूसरा वेद संबंध गलत, तीसरा बल संबंध सही है, चौथा शक्ति संबंध ये भी सही है। तो इसमें पहला, तीसरा और चौथा इसमें सही होगा। तो राइट आंसर क्या है इसका? राइट आंसर ऑप्शन बी है, पहला, तीसरा, चौथा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 63, ई एच कार ने निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option A the open society and inter enemies wrong, option B twenty years crisis right, option C political realism and political idealism wrong, option D the realities of American foreign policy wrong. तो कौन सी बुक लिखी थी? Twenty years crisis, option B correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 64, फ्रांटेंस फेरन ने पहली बार यानी तीसरी दुनिया शब्दावली का प्रयोग किया था, वे किस देश के थे? तो वे कौन से देश के थे, कौन सी कंट्री के, आपसे पूछा गया। ऑप्शन ए फ्रांस के wrong, option B England wrong, option C Algeria right, option D मिस्र रॉन्ग। तो कौन से कंट्री के थे? वो अल्जीरिया कंट्री के थे। नेक्स्ट सिक्सटी फाइव क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म ढंग से सुमेलित नहीं है? तो ढंग से जो मैच नहीं कर रहा है वो आपको बताना है। लेखक और पुस्तक आपको दिया गया है। तो चलिए, पहला है William C Olson the growth of a discipline, ये भी सही है। G F Kennan American diplomacy correct है। सी है Russell H Fifield the introductory course in international relations, ये भी सही है। चौथा Robert Storzum Pinta Stephen Poshoni international relations and general theory, ये आपका गलत है। तो इसमें गलत ही आपका पूछा गया है, ऑप्शन डी करेक्ट है क्वेश्चन सिक्सटी फाइव का। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सिक्स, किसने गुट निरपेक्षता के एक स्वार्थी नीति के रूप में आलोचना की थी? Option A Morgenthau wrong, option B William Johnstone wrong, option C Schwarzenberg right, option D Edward Crenshaw wrong. तो राइट आंसर है इसका option C Schwarzenberger, option C correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सेवन, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में यथार्थवादी उपागम के समर्थक है? तो समर्थक कौन कौन होगा इसमें पूछा गया। पहला कोलोबिज और वाल्फे गलत है, दूसरा फ्रेडरिक सुमेन सही है, तीसरा निकोलस स्पाइकमैन सही है, चौथा है ई एच कार, ये भी सही है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन ए है, दूसरा तीसरा चौथा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी एट, निम्नलिखित में से किसने घोषणा की थी कि शास्त्र के होड़ अपने आप में आतंक का अनुभव होता है? Option A Hedley Bull right, option B Arnold Toynbee wrong, option C Kenneth Boulding wrong, option D Lynn Miller wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन ए है Hedley Bull, option A Hedley Bull right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा देश हाल ही में किए गए P five P five plus one नाभिकीय समझौते का एक अंग था? Option A Japan wrong, option B Australia wrong, option C Bharat wrong, option D Germany right. तो राइट आंसर क्या है इसका? Germany, option D Germany correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय शक्ति का एक रूप नहीं है? तो जो नेशनल जो शक्ति यानी जो राष्ट्रीय शक्ति है उसका जो रूप नहीं होगा। ऑप्शन ए सामाजिक शक्ति राइट, ऑप्शन बी सैनिक शक्ति गलत। जो नहीं इसमें पूछा गया था तो सामाजिक शक्ति नहीं होती, ऑप्शन बी सैनिक शक्ति होती है, ऑप्शन सी मनोवैज्ञानिक शक्ति भी होती है, ऑप्शन डी आर्थिक शक्ति भी होती है। तो जो शक्ति का रूप नहीं है नेशनल यानी राष्ट्रीय शक्ति, वो है आपकी सामाजिक शक्ति, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी वन, निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो सार्क का मेंबर नहीं है। ऑप्शन ए मालदीव है, ऑप्शन बी म्यांमार नहीं है, ऑप्शन सी नेपाल भी है, ऑप्शन डी अफगानिस्तान भी है। तो जो नहीं है वो है म्यांमार। तो किसका, यानी सार्क का जो सदस्य नहीं है, SAARC S A R C, ये आपका सार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के निम्नलिखित किस विद्वान ने इस विचार को सहमति नहीं दी कि आदर्शवादी पहलुओं के बिना कोई भी समाज विज्ञान अस्तित्व में बना नहीं रह सकता? Option A Herbert Butterfield wrong, option B E H Carr wrong, option C Reinhold Niebuhr wrong, option D Arnold Waltz. तो राइट आंसर क्या है इसका? Option D Arnold Waltz right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 73, निम्नलिखित में से किसे पूर्ण निरस्तीकरण भी कहा जाता है? ऑप्शन ए गुणात्मक निरस्तीकरण रॉन्ग, ऑप्शन बी मात्रात्मक निरस्तीकरण रॉन्ग, ऑप्शन सी सामान्य निरस्तीकरण रॉन्ग, ऑप्शन डी व्यापक निरस्तीकरण राइट। तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन डी है व्यापक निरस्तीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है 74, निम्नलिखित में से किसका कथन है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में राष्ट्रों के बीच शांति की समस्या और राजनीतिक संबंधों का विश्लेषण किया जाता है? तो ये किसका था? Option A Charles Schleicher wrong. Next option है option B Norman Padelford wrong, option C Harold Sprout wrong, option D H J Morgenthau right. तो राइट आंसर क्या है इसका? Option D H J Morgenthau right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 75, एशियान के किस सदस्य राष्ट्र ने वर्ष 1999 में इस क्षेत्रीय संगठन की सदस्यता ग्रहण की? Option A Laos wrong, option B Myanmar wrong, option C Cambodia right, option D Vietnam wrong. तो राइट आंसर क्या है इसका? ऑप्शन सी कंबोडिया राइट होगा। यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 75 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए, अगर आपको पॉलिटिकल साइंस के आपको ओल्ड पेपर अगर आपको चाहिए तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप परचेज कर सकते हैं। 100 रुपये बुक का प्राइस है। चलिए, जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.